देखिए, आज भारतीय जनता पार्टी का स्वयं का कार्यकर्ता आत्महत्या करने से पूर्व ये लिखता है कि उसकी मौत के सीधा जिम्मेवार ईश्वरप्पा है, जो कर्नाटक के कैबिनेट मंत्री है। और वो आगे लिखता है कि इस व्यक्ति को, ईश्वरप्पा को मैक्सिमम पनिशमेंट, मतलब अधिकतम दंड मिलना चाहिए। वो अपने डाइंग डिक्लेरेशन में ये लिखता है। अभी तक ईश्वरप्पा जी बर्खास्त क्यों नहीं हुए? अभी तक ईश्वरप्पा को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? तो हमारी पहली मांग तो चालीस परसेंट कमीशन सरकार के मुखिया से ये है कि ईश्वरप्पा को बर्खास्त कर गिरफ्तार करें। हमारी दूसरी मांग ये है कि सुप्रीम कोर्ट की सिटिंग जज की निगरानी में एक कमेटी का गठन हो और वो कमेटी मुख्यमंत्री कार्यालय से लेकर सभी मंत्रियों के कार्यालय की छानबीन करे, क्योंकि अभी दो सप्ताह पूर्व ही कर्नाटक के कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट ने खुलेआम बोला कि कर्नाटक में जो कुछ भी होता है उसमें चालीस परसेंट कमीशन लगता है। भारतीय जनता पार्टी के एम एल ए जो कुछ भी काम करते हैं उसमें चालीस परसेंट कमीशन लगता है। उनके एम पी जो काम करते हैं उसमें चालीस परसेंट कमीशन लगता है। उनके मंत्री जो काम करते हैं उसमें चालीस परसेंट कमीशन लगता है। तो we had these two demands कि पहले ईश्वरप्पा को बर्खास्त कर गिरफ्तार करें और दूसरी सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज की निगरानी में एक कमेटी का गठन करें जो मुख्यमंत्री बोम्मई साहब के ऑफिस से लेके कर्नाटक के सारे मंत्रियों के ऑफिस की छानबीन करें और देश के सामने बताएं कि चालीस परसेंट कमीशन में कौन-कौन लोग इन्वॉल्व है और उस चालीस परसेंट कमीशन के कौन-कौन लोग लाभार्थी है। देश ये जानना चाहता है।
और जिस तरीके से रामनवमी के दिन बहुत सारे स्टेट्स में अगर देखा जाए तो क्लैशेस हुआ, कर्नाटका हो, झारखंड हो, बिहार हो, बहुत सारे जगहों पे हुआ, मध्य प्रदेश भी। वहीं पे दिग्विजय सिंह ने एक ट्वीट किया था जहां उन्होंने ये बताया था कि ये वीडियो में किस तरीके से रिलीजियस झंडे को हटाया जा रहा है। वहीं पे जो सी एम है शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने मना करते हुए कहा कि ये जो वीडियो है ये मध्य प्रदेश का नहीं है। कैसे देखें?
मैंने वो वीडियो नहीं देखा, पर मैं शिवराज सिंह जी से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। क्या मध्य प्रदेश में रामनवमी का जुलूस निकल रहा था, उस दौरान दंगे हुए कि नहीं? उसका जवाब दीजिए। वो कौन लोग उसके दोषी है, इसका जवाब दीजिए। ऐसा क्यों हो रहा है? ये संयोग है या प्रयोग है भाजपा का कि जिन भाजपा शासित राज्यों में अगले पंद्रह महीनों से अट्ठारह महीनों में चुनाव है, जैसे गुजरात, जैसे मध्य प्रदेश, जैसे कर्नाटक, वहीं पे सिर्फ रामनवमी के दौरान हिंसा होती है, बाकी कहीं नहीं होती। ये संयोग है या प्रयोग, इसके बारे में जानकारी दीजिए। और मैंने वो वीडियो देखा नहीं, इसलिए उस पर कमेंट करना मेरा गलत है।
और सर मेरा आखिरी सवाल होगा, राहुल, महंगाई और बे, बेरोजगारी जिस तरीके से देश में बढ़ रही है, उन्होंने कहा कि महंगाई और बेरोजगारी देश की जनता का दम निकाल दिया है, सरकार को लोगों के इन समस्याओं पर बुलडोजर चलाना चाहिए। कैसे?
आप बताइए, जो बेरोजगारी की दर फरवरी दो हज़ार बाईस में छह पॉइंट आठ प्रतिशत थी, आज आठ प्रतिशत हो गई वापस।
क्यों हो रही है? कौन है उसके जिम्मेवार? क्यों महंगाई की दर, रिजर्व बैंक बोल रहा है कि जो महंगाई की दर हम साढ़े चार प्रतिशत पर सोचते थे अब पाँच पॉइंट सात प्रतिशत पर होगी, और ये ऐसे ही अगर चालू हुआ तो जो अगली समीक्षा बैठक होगी आर बी आई की दो महीने बाद, उसमें और इन्फ्लेशन के टारगेट और आगे बढ़ जाएंगे। क्यों पिछले पच्चीस दिनों में पेट्रोल और डीजल के दाम दस रुपये बीस पैसे प्रति लीटर और सी एन जी के दाम दस रुपये प्रति किलो क्यों बढ़ाए गए? ऐसा प्रधानमंत्री जी के पास वो कौन सा आर्थिक मॉडल है? क्योंकि मैं प्रधानमंत्री जी अर्थ अर्थशास्त्र का एक विद्यार्थी हूँ, आपसे समझना चाहता हूँ वो कौन सा मॉडल है जिसके तहत एक सौ सैंतीस दिन जब दुनिया में कच्चे तेल की कीमतें बढ़ रही थी आपने नहीं बढ़ाई, वो मॉडल आज वापस चरितार्थ क्यों नहीं किया जा सकता? देश इन सवालों का जवाब चाहता है। देश घटती विकास दर, बढ़ती बेरोजगारी दर और बढ़ती महंगाई दर के इकोनॉमिक मॉडल से अब ऊब चुका है।